तर्ट चलती है बस टेवल, the first one third with speed 10 kilometer, next one third speed 20 and the last one 60, average speed निगालना है, अब दिखो यह आसान कोश्चन यार, average speed कैसे निगालना है, average speed, अगर कोई distance है, समझना, कोई distance है, ये distance है, तो ये s by three, फिर s by three, फिर s by three, अलग-अलग जो है, वो s by three पूरा three s था, तो ये 10 से चली, 10 से चली 20 से चली 60 से चली 10 से चली 20 से चली 60 से चली तो average speed total displacement upon total time T1 plus T2 plus T3 ठीक है? इसमे time T1 लगा होगा, इसमे time T2 लगा होगा, इसमे time T3 लगा होगा यह point मैंने indicate कर दिया अब average speed total displacement upon total time total distance हो गया यह वाला पूरा 3S ले लिया हूँ यह ठीक है या नहीं तो yes ही ले लो क्या दिक्कत है yes ले लो कोई दिक्कत नहीं है calculation ठीक है यह पूरा yes ले लिया हूँ तो अब इसमें value उठाके डाल दो तो यह जाएगा s और यह time की value डालो time is equal to distance upon speed distance कितना है s by 3 और speed 10 है plus s by 3 और speed 20 है plus s by 3 और speed 60 है तो s by 3 s by 3 common आ गया और यह पूरा उपर चला गया 3S और नीचे बच गया 3S 0 भी common ले लो ना क्या दिक्कत है ठीक है यहाँ से देखो s upon 30 common ले तो s से cancel हो गया और जो उपर चला गया वो 30 चला गया और नीचे बच गया यहाँ 1 plus 1 by 2 और 1 by 6 ठीक है तो यह इसको solve कर लो ठीक है इसको solve कर लो यह कितना आ जाएगा या ठीक है यह 30 multiplied by 6 और यह 6 6 6 6 6 9 और यहां से 9 10 ठीक है ठीक है तिया जाएगा 18 मीटर पर सेकंड ठीक है 18 मीटर पर सेकंड एवरेज स्पीड 18 मीटर पर सेकंड पर में घ्राएगे स्पीड आ το 9 10